हाँ जी सर, क्या कहना चाहेंगे?
अस्सलाम वालेकुम सर। सर पिछले दफ़ा आया था तो आप पर बात कर रहा था मैं कश्मीरी पंडित के लिए, लेकिन उस वक्त थोड़ा नेटवर्क खराब चल रहा था और आपने मुतमईन जवाब मुझे दिया नहीं, इसलिए अनफॉर्चुनेटली मैं आपसे बात तो कर रहा था लेकिन माइंड का एक
वालेकुम सर, क्या ओहो हाँ मुझे आपकी आवाज़ समझ नहीं आ रही थी। मुझे आपकी आवाज़ समझ नहीं आ रही थी। आपने पता नहीं वो देखी वीडियो दोबारा कि नहीं।
आप तो आ रहे हैं ना सर? लेकिन सर मैं उस मुद्दे पर मैं लेकिन सर मैं उस मुद्दे पर आपसे बात नहीं करूंगा।
हाँ अभी तो आ रही है।
कुछ दिन पहले एक सर बहुत दुखद खबर आई एक, जब मैं यूट्यूब पर देख रहा था तो ये जो लिंचिंग का जो मामला आप जानते हैं किस तरीके से अपना जोर
हाँ वो आसिफ लड़के का, हाँ वो खबर मैंने इंक्लूड करनी थी। यस।
नहीं सर मैं हाँ सुनिए सुनिए सर, मैं पहले मेरी बात सुन लीजिए। आसिफ मेवाती का जब ये हुआ तो मैंने जो सर देखिए इससे पहले ना एक दिल्ली में भी हादसा हुआ था किसी हिंदू लड़के का, ठीक है? तो उसमें ये भक्त लोग जो भक्तलॉजी थी वो यह कह रहे थे कि नहीं ये एक सोची समझे साजिश है हिंदुओं को मारने की, इसको ऐसे करने की वैसे करने की। लेकिन जब ये आसिफ मेवाती पर आए तो ये कहते कि नहीं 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 ये तो आपसी झगड़ा था, आपसी मतभेद था, ये था वो, तो मतलब जोड़ने की कोशिश की है। मतलब अगर मतलब सर सर सुनिए सुने, मतलब सर ये ये लोग हैं कि अगर मान लीजिए मेरा या आपका किसी का भी अगर लिंचिंग हो जाएगा तो ये जबरदस्ती ठूंस देंगे कि नहीं नहीं आगाज आलम का या तो हारिस सोहेल का तो ये तो इससे दुश्मनी था।
ऐसे ही करते हैं हमेशा।
हालांकि आगाज आलम और हारिस सोहेल का दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, लेकिन फिर भी ये जोड़ देंगे कि नहीं नहीं देखो देखो ये जो मसला है ना ये उनकी दुश्मनी से हो रही। अब ये कैसी दुश्मनी या ये कैसी सर हिंदू रक्षक है कि कोई इंसान सर अगर रोड पर जा रहा है या रोड पर बस से या किसी चीज से जा रहा है और तुम उसको पकड़ कर ठोक के मार दे रहे हो, कह रहे हो कि जी नहीं हम तो हिंदू रक्षक कर रहे हैं या हम अपने भारत देश को बचा रहे हैं। अब सर मैं आपको बताता हूँ।
नहीं लेकिन इसमें नहीं लेकिन इसमें नहीं लेकिन इसमें मैंने उसका देखा है, लेकिन एविडेंस तो कहीं पे नहीं आया कि उसका कोई रिलीजन से ताल्लुक था वैसे।
देखें सर, सुनिए सुनिए सुनिए, मैं ये नहीं कह रहा कि भक्त लोजी सही नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ कि जो बार बार में जो ये जो क्रिटिसिज्म और या फिर ये जो हिंदू फोबिया या फिर ये समझिए कि जो ये जो भक्तिज्म जो आ रही है देश में, ये वाकई सर गर्त में ले जाएगा। जिस तरीके से आप कहते हैं ना कि पाकिस्तान में जिस तरीके ब्लास्फेमी लॉ आई, जिस तरीके से पाकिस्तान को एक एक ऐसे अंधकार में लेगी जहां मुस्लिम भी बोलने में से डर रहे हैं सर। एक देवबंद भी या अल हदीस भी आप जानते हैं कि वो रसूलुल्लाह को मरा हुआ मानते हैं, यानी कि इस दुनिया से गए हुए मानते हैं, लेकिन वो बोल नहीं सकते सर डर से।
हम्म
ये ब्लास्फेमी की जो कि आप हम आप बताते हैं पाकिस्तान में ये स्थिति है। मैं सर आपको एक बात बताता हूँ, 1950 से लेकर 2014 तक कोई भी भक्त लॉजी आकर बता दे 1950 से लेकर 2014 के बीच में ऐसी कोई घटना मॉब लिंचिंग की होती थी कोई हिंदू ने किसी मुस्लिम को मार दिया हो, अब एक बड़े स्तर पर होती थी सर, नहीं दिखा सकते सर।
हम्म नहीं नहीं थी पहले भी।
उन्नीस जी?
पहले भी थी, इसके ऊपर मैंने स्टैट्स देखे हैं, लेकिन 2014 के बाद ये जो जो इंक्रीज आया इसके अंदर।
सर मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। लेकिन क्या सर ये बता सकते हैं कि जो 2014 से पहले और दो उन्नीस सौ पचास क्या इस तरीके से होता था सर? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
हाँ था ना इसमें, इसके स्टैट्स हैं, पहले भी होता था, लेकिन अब ये, लेकिन अब अब ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन पहले भी हाँ।
हाँ लेकिन अब ज्यादा है ना सर? और इसको अच्छा देखिए, एक मैं जब उस दिन बात करके गया तो एक और इंसान आया था मेरे बात पहुंचने के लिए कि वो बंग, बंगाल के बारे में बात कर रहा था कर रहा था ना शायद आप जब मैंने बहस करके गया था तो वो बंगाल।
यार पॉइंट पे आए जल्दी जल्दी पॉइंट पॉइंट पे आए। आपका पॉइंट ये है कि आप ये कह रहे हैं कि भक्त जब भक्त को हिंदू मरते हैं तब तो ये फौरन कह देते हैं कि मुसलमानों ने मजहब की वजह से मारा है, लेकिन जब मुसलमान मरता है तो तब ये कहते हैं कि नहीं इनकी आपसी लड़ाई थी। ये तो मैं पहले भी बहुत दफ़ा कह चुका हूँ, लेकिन इस केस में जो Asif Larkay का जो केस हुआ है, मुझे बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा बेचारा गबरू जवान लड़का, उसको बड़े बुरे तरीके से इन्होंने मारा, कोई पच्चीस तीस लोगों ने उसको फिर मारा, उसका वो लड़के का उसके भाई कज़न जो था उसका इंटरव्यू मैंने सुना पुलिस थाने में, लेकिन उसने भी कहीं पे ये नहीं कहा कि इसमें कोई हिंदू मुस्लिम एंगल था।
जी
और बाद में उनकी किसी फैमिली वाले ने कहा, तो अन, मैं ये भी कहता हूँ कि अक्सर इंडी जो हिंदुओं के साथ भी जब कोई पंगा होता है तब भी बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जिसमें उसमें कोई हिंदू मुस्लिम का शायद चक्कर ना हो, लेकिन उसको बना देते हैं। लेकिन वाकई बहुत सारे ऐसे होते भी हैं, कुछ मैंने कवर किए हैं, जैसे एक वो लड़का था बच्चा चौदह साल का, उसने एक मुसलमान लड़की को मोबाइल फ़ोन दे दिया, तो उसके बेचारे के हाथ पैर नाक मुंह काट के उसको नदी में फेंक दिया बेचारे को।
जी
तो इस तरह के भी केसेस होते हैं।
जी
लेकिन देखें वही बात वही आ जाती है कि जब आप एक चार्ज्ड अप एनवायरनमेंट होगा आपके रिलीजन का, किसी का भी को कंजर्वेटिव कंट्री होगा आपका, लोग आपके कंजर्वेटिव होंगे, तो ऐसा ही होगा।
जी जी।
तो ये इसमें जो बहरहाल ये Asif Larkay का जो केस है, ये एक अफसोसनाक केस है। अब इसकी मुझे पूरी डिटेल्स तो मैंने जहाँ तक मैंने ढूंढने की कोशिश की थी, मैंने अपने लोगों से पूछा था जो जो एंटी भक्त हैं, जो मैं उनसे इंफॉर्मेशन लेता होता हूँ, तो वो उन्होंने भी मुझे यही कहा कि इसमें अभी तक हमें कोई ऐसा एंगल नहीं मिल रहा जिसमें ऐसे वाकई ऐसे हुआ हो कि उसको मुसलमान होने की वजह से मारा गया हो। लेकिन जब शोर आप उल्टा मचा देंगे, जब आप भी उल्टा शोर मचा देते हैं, मैंने देखा पाकिस्तान में ट्रेंड चल रहा था जस्टिस फॉर आसिफ का कि देखो जी मुसलमानों की ज़िंदगी ख़राब हो गई वगैरह वगैरह। तो ये अनफॉर्चुनेटली ए वन साइडेड प्रोपेगेंडा हर कोई करता और वो इसीलिए उस प्रोपेगेंडे की कोई वैल्यू नहीं होती, वो वैल्यू कहीं पे भी नहीं जाएगी, कोई भी उसको सीरियसली नहीं लेगा।
नहीं सर, मैं आप हमेशा कहते हैं कि स्टेट क्या रिस्पॉन्स लेती है, स्टेट क्या रिस्पॉन्स लेती है सर, सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो।
तो पुलिस ने पकड़ा ना, पुलिस ने पुलिस ने अरेस्ट किए ना अभी, या पुलिस ढूंढ रही है ना उनको, पुलिस मुझे, मुझे पूरा यकीन है उनको सजा मिलेगी।
ओके सर, ठीक है, मैं आपकी बात मान ठीक है सर, मैं आपकी बात मान लूँ तो चलिए अच्छी बात है कि पकड़ा जाए और उसको सजा मिल जाए।
आपको नहीं लगता? हम्म। जी। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।